इसे सोल कॉंट्राक क्या है और अगर हमने हमारे कोई पिछले जन्म में किसी परसन के साथ नेगेटिव सोल कॉंट्राक बना दिया है तो क्या इससे हमारी लाइफ में एफेक्ट हो सकता है इसकी और अगर कोई नेगेटिव इफेक्ट हो रही है तो क्या आकासिक रेकोर्ड से उसको ठीक किया जा सकता है क्या उस सोल कॉंट्राक को कैंसल किया जा सकता है या फिर नया सोल कॉंट्राक बनाया जा सकता है इससे रिलेटिर मेरा आज का वीडियो है जी यहां दोस्तो Soul Contract क्या है ये सबसे पहले हम समझते है Soul Contract ये है कि जब person की date हो जाती है तो जब बहुत सारी Souls एक साथ में आती है तो कुछ Soul जो होती है वो किसी एक Soul के साथ एक Mutual Contract बना देती है Mutual यानि की दोनो Soul की सहमति के साथ वो Soul दुसरी Soul से कहती है कि तुम मेरी Life में मेरे husband बन के आना या फिर मेरी wife बन के आना या मेरे माता पिता या मेरे बच्चे या मेरे बॉस ठीक है या friend कुछ भी हो सकता है ये तुम बन के आना और मुझे तुम कुछ प्रकार के pains देना हो सकता है वो आपके Life में husband बन के आना है ऐसा वा आप decide करेंगे जन्म लेने से पहले कि वो आपके लिए husband बन के आएगा और वो सराब पिएगा आप पिर violence करेगा ठीक है कुछ भी तरह कर से आपको दुख देने की कोशिश करेगा ताकि आप उस Life में कुछ Soul Lessons सीख सके यानि आत्मा के relations जो Soul की evaluation के लिए ज़रूरी होता है ठीक है यह मैं एक example दे रहा हूँ ठीक है यह सब decide हुआ होता है दो Soul के जो Body में आते हैं इस प्रत्वी पर उससे पहले वो जो Soul की दुनिया होती है वहाँ पे ये contract बना देते हैं कि हाँ तुम इस तरह से इस रूप में आना मुझे प्रताडित करना और इससे मैं अपने Soul लेशन सिखूंगी और इससे मैं आगे ग्रो करूंगी ठीक है अब होता क्या है कि उपर Soul की दुनिया में ये दो Soul ने Soul contract बना दिये सामने वाले Soul भी होती है वो ready हो जाती है कि चलो कोई बात नहीं है मैं ready हो जाऊंगा अब ये पृत्वी पर आती है जन्म लेती है अब ये सब बुल गए है अब उनको ये याद नहीं है कि उन्हों ये Soul contract बनाया हुआ है अब इनका जन्म होता है बाद में फिर जैसे जैसे बड़े होते फिर इनकी शादियों होती है ठीक है ये एक example दे रहा हूं ठीक है अब जिस तरह से उपर decide हुआ था यहां पर क्या होता है सामने वाली जो Soul है वह अस्बंड मन के आती है और ये Soul है वह वाइब बन के आती है अब यहां पर वह अस्बंड है उसी तरह से जिस तरह से Soul कॉंट्राक्ट बनाए हुआ था उसी तरह से वह अल्कोहलिजम करेगा उसको प्रताडित करेगा वायोलेंस करेगा उसको परिशान करेगा ठीक है? तो अब यहां पर क्या होते है कि यह soul परेशान हो चाहती है अब उसको तो पता नहीं है कि मैंने इसको साथ soul contract बनाये हुआ है लेकिन यह suffering करती रहती है अब कई बार क्या होता है कि कुछ soul यहां पर जिसने contract बनाये हुआ होता है वो इस तरह का जो behavior है अपने husband का ठीक है जहां पर वो soul contract बनाए हुआ था तो वो behavior को वो accept करती है अपने husband को accept करती है ठीक है flexibility है forgiveness है love, compassion ठीक है understanding, power, confidence ये सब soul lesson वो सीखने के प्रयास करती है ठीक है वो जीरे जीरे grow करने का प्रयास करती है लेकिन कई बार ऐसी bad situation आ जाती है कि वो जो soul है इतनी evolve नहीं हो पाती है वो जीवन उसके लिए बहुत दुखदायक हो जाता है उसको ये लग रहा है कि यार ऐसा क्यूं कर रहा है मेरा husband मेरे साथ मेरे साथ ही क्यूं हो रहा है ऐसा लेकिन उसको पता ही नहीं है क्योंकि उसने soul contract तो अपने जन्म से पहले ही बना दिया है यह सिर्फ में एक example दे रहा हूं ठीक है मैं सिर्फ एक example दे रहा हूं husband wife का अब यहां पर क्या होता है कि मान लिजे कि अब वो soul इतनी दुखदायक painful situation में है कि उसको बस अब नहीं ये सहन होता है ये toleration नहीं होता है कि यार इस तरह का violence या alcoholism या प्रताडित करना अपने अस्बंड के द्वारा वो उसको tolerate करे नहीं हो रहा है उसको वो soul अब इतनी ठक चुकी है कि वो evolve नहीं हो सकती है उसकी अंदर जो strongness है वो power है वो confidence है वो understanding है वो नहीं आ रही है वो ठक चुकी है soul तो यहां पर अकाशिक record help करता है जी हाँ अगर आप चाहे तो यह जो soul contract आपने बनाया हुआ है जो वाके में actually में देखा जाए तो आपकी soul की growth के लिए ही होता है लेकिन इस जन्म में आपको यह पता नहीं चल रहा है आप बहुत lower feel कर रहे हैं आपकी tolerable capacity अब खतम होने जा रही है अंधेरा अंधेरा सा दिख रहा है तो उस time आप soul contract को रद कर सकते हैं कैंसल कर सकते हैं जिहां आपके अंदर यह power है कि आप उस soul contract को cut कर दीजी रद कर दीजी और यह पूरी प्रोसेस आकासिक record में सीखाई जाती है जिसमें आकेंजल माइकल की सहायता से और आकासिक record की healing की मदद से यह soul contract को cancel किया जाता है और अगर चाहे तो फिर से नया soul contract उसी जन्व में बनाया जा सकता है जिहां आकासिक record में यह सब possible है कि आप पुराने soul contract को cancel करें और नये soul contract को बनाएं जिस सब आकासिक record में सिखाया जाता है तो अगर आपको आपका soul contract रद करना है, cancel करना है, नया बनाना है तो सिर्फ इतना ही करना है तो भी आप मुझे contact कर सकते हैं यह फिर पुरा आपको आकासिक record का course सीखना है तो भी आप मेरा contact कर सकते हैं 9974-969080 जिहां यह सब possible है अगर आप चाहे तो अगर आप चाहे तो possible है यह तो मैंने सिर्फ एक husband wife का बता है हो सकता है कोई ऐसी soul decide करें कि तुम मेरी life में wife बन करा रहा हो और मुझे प्रताडित करना ठीके ठीके मुझे परिशान करना मुझे दुख देना और मैं में evolve होगी soul या मेरे माता पिता बन कर आना और मुझे इस तरह से हमिलेशन करना मेरा अपमान करना मुझे इंजस्टिस करना या फिर बच्चे या सान या डॉटर बन के आना और मुझे परिशान करना यह सब एक्चली होती है अपने इस वह सोल की ग्रोथ के लिए लेकिन कई बार होता है कि कुछ लिमिटेशन के बहार अगर चल जाता है तो सोल अपने आपको फिर बहुत लॉनली मैसेश करती है एनर्जी उसके डाउन हो जाती है वह उसके लिए सब टॉलरेंस अब आउट आप लिमिट हो जाता है तो यहा पनकारिया आपको कैसे लगी कॉमेंट बॉक्स में जरू से बताएं वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और इसी तरह की और वीडियो पाने के लिए आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरू से करें साथ ही साथ उपर आई बटन पर और लाश्ट पर आपको होली फायर देकी फ्रीजबू सिम्बॉल एनलपी है हिपनोसिस है कुछ गुजराती में भी हो गए वीडियो आकासिक रेकोर्ड को भी है वीडियो उनको आप जरू से देखिए और दूसरों को भी शेयर जरू से करें थैंक यू सो मच